नमस्तार बच्चों आज हम लोग जो यह 17 शक्त्र लिखा गया है लेकिन हो 17 शक्त्र होगा 18 शक्त्र में हमने विश्वास भात को मकरण पढ़ाया है और उसका अभ्यास बनाने के लिए लिए जाती है तो अब यह 17 शक्त्र है यहां इस गलत्की को जरू सुधार देए इसके दिए कोड़ी खेल है मैंने पुड़ार्था यार्था यार्था की सत्र नंबर क्या है अज़ार की जीड़ा आज मिश्वास भात को मकरण का प्रश्रुकतर आपको समझा रहे है पहला प्रश्र है इसमें संस्कुत में उप्तर दे मतलब हुआ मखर मगरमच कस्या कारण किसका कारण जानना चाहता है मगर मच्छिक किसका कारण जानना चाहता है उत्तर होगा कस्या प्रश्पाचिक शब्द है उसके जगह हम उत्तर का क्या लिखेंगे मगर वानरस्य स्वास्थस्या प्रसन्नता याह च कारणम यातु इच्छती फिर से देखेगा मतलब हुआ मगरमच वानण के स्वास्थ एवं प्रसनता का कारण जानना चाहता हाँ मतलब है दूजरा क्रस्ण है मागर की मर्थ्रम वानण निमनत्रयती, मगरमच किसलिए वानण को स्पीया कि दूश्ण के लिए दिया था लेकिन खोजन के लिए पैरने का उद्श क्या था वा अपने पत्ली को कुछ करना चाहता था इसका मैं लिख दे रही हूं दूश्ण का प्वारि पढ़िया पर्या को मगड़ वानड़ मगड़ स्वापत्लिं तोशायतु तोशायतु अप्लापसां कुष्ट करने के लिए मगड़ स्वापत्लिं तोशायतु बानड़ं भोचनाया निमंत्रायती बानड़ं निमंत्रां देता है मगड़ मच अपनी पत्नी को स्वापत्नी अपनी पत्नी को तोशायतु तंपुष्ट करने के लिए वानड़ं को भोजन के लिए निमंत्रां देता है तिक है दोलो कारण इसमें आगया अगला है तीसरा प्रस्न वानड़ं मस्तिष्के कहा विचारस हुटती वानड़ं के मस्तिष्क में कैसा कौन विचार्टपन होता है अपने बचाओ के लिए उसने सूचा था कि कहा कि अब बचाओ कैसे करना चाहिए कहा उसी प्रबंच में मैं बात मेरा हंड़ं को पेर पड़ी है तो क्या कहा था तीसरे प्रसमें गेखिएगा वानड़ं मस्तिष्के वानड़ं मस्तिष्के वानड़ं मस्तिष्के स्वरख्षनया स्वररक्षाक्षाक्ष। कि बरुने कोई दी श्वरक्षनया या स्वररक्षाक्षाक्ष। वानड़ं दिमाँ में अपने रक्षा केंगे विचारा स्पूरती। विचारा, स्पू, प्रति, यात, मामा ह्रिदयां तू, मामा ह्रिदयां तू, जन्बु व्रिक्षे, जन्बु व्रिक्षे, एवर, संड़क्षितान, संड़क्षितान, अस्ति, अस्ति आपि लगा भी सकते हैं, और नहीं भी लगा सकते हैं, लिकीं भी होत सकते हैं, याता था मैंसी, तो देखेगा, बानर के मस्क में, अपनी रक्षा के लिए, विचार आया की, मेरा हनिदया तो, जांगु के पीर, पारियसु रक्षितान, तेखेगा, चोधा प्रश्य क्या है इसका, चोधा है, अन्ते वानर मकरम किम वदती अन्ते में वानर ने मगर मर्च को क्या कहा क्या बोला अन्ते वानर मकरम वदती अन्ते वानर मकरम किम वदती इक मत्मी को क्या बोला पत्नी दासाद विश्वास भाताद Grace विष्वास, भार्तगा, त्वां, मंप्रानान, मंप्रानान, हर्तुम, इच्छासि, अंत्मे बानन में मकर्मच्छ को कहा कि पत्नी डास, विष्वास भार्तगी तुम मेरे प्रानों को हर्ना चाहते हो, बच्छ, बच्छ, आवयो मित्रता, हम दोनों की मित्रता, समाक्ता, हम दोनों की मित्रता समाक्त हो गई, खत्म हो गई, फिर से देखे, अंत्मे बानन के मकर्मच्छ को कहा कि यहां लट्लकाइट कात्काईट के इसका प्रयोग किया रह सकता है, वादती भी आप लेक सकते हैं, चाहे इसके बदले पे हम आवदती नहीं लेक सकते हैं, कि हैं? तिक है? यह पत्नी दासर विष्वास भातततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततततत सामें किताब में भी कैसी दें फिर से पहला प्रश्म लिजेगा मगड़ा वान रस्या स्वास्त रस्या पसंद आया हचावकारणं ग्यातुर्ण इच्छति उसके बाद से आपका दूसरा प्रश्म दूसरी प्रश्म में हैं हिंदी में अनुबाद करना है दूसरे प्रश्म में क्या है हिंदी में अनुबाद करना तो ध्यान दीजेगा अहम जंबु खलानी खादामी अहम उत्तम पुष एक बचन है न तो तुरियारी उत्तम पुष एक बचन है अहम मैं जंबु खलानी जामुन के फलों को खादामी खाता हूँ मैं जामुन के फल खाता हूँ स्वस्था प्रशन और स्वस्था जा भवामी प्रशन और स्वस्थ रहता हूँ मैं जामुन के फल खाता हूँ और स्वस्था रहता हूँ दूद्रा है वानरह कानिचित जंगो खलानी मपरंप्रति छीपति ल्यातरण है रखेगा हम लग की तरफ की ओर बोलते हैं ना उस अर्थ का प्रति अब्यका प्रयोग होता है और प्रति के योग में हमेशा दूतिया भी नक्ति होती है प्रति के योग में कौन से भी नक्ति होती है हमेशा दूतिया भी नक्ति होती है तो देखेगा वानरह वानरह ने कानिचित कुछ अनिश्यवर्चत है कुछ जंगो खलानी जामून के खल मगरमच्छ को उसकी ओर फेकता है वानर कुछ जामून के खल मगरमच्छ की ओर फेक देता है एवं इस प्रकार तयोह मगरमच्छ एवं बानरह में मध्य के बीच में मित्ताब भवती मित्ताब होती है इस प्रकार हम दोनों वानर एवं मगरमच्छ के बीच मित्ताब होती है चोथा है ग्रिहे मगरस्य पत्नी फलानी खादती फल खाती है घर में मगरमच्छ की पत्नी अंठात मकडी फल खाती है ममपत्नी मकडी त्वां बोजनाया निमंत्रयाती निमंत्रन दे रही है बुला रही है मेरी पत्नी मकडी तुम्हें भोजन के लिए बुला रही है निमंत्रन दे रही है तुम ममा प्रस्थे उपविशा तुम ममा प्रस्थे मेरी पीच पर उपविशा बैठो बैठ जाओ तुम मेरी पीच पर बैठ जाओ अब है ऊशे नमर्ग गौ तो गौ में क्या लिखा है ऊशेट नमर्ग गौ है इसमें है समस्क्रप्ट में अलवार करना है नदी के किनारे एक जामून का पेर्ठा नदी के किनारे नद्या, नदी के सच्छी, तो नद्या हो गया नदी के सच्छी में, किनारे, किनार पर कटे, सब्तनी हो गया, नद्या, कटे, ऐसे लिए रिखेंगे, एक साथ लिखना चाहेंगे, तो क्या करेंगे? नधी तडे नधी के तड़ पर एक जामून का पेड़ था पेड़ ब्रिक्ष पुलिक होता है इसलिए एक जंबू ब्रिक्ष आसीत जंबू ब्रिक्ष आसीत नधी के तड़ पर एक जामून का पेड़ था दूसरा बाग है जामुन के पेर पर एक बंदर रहता था जामुन के पेर पर तो एक साथ कर दिया जंबू ब्रिच्षे इसको कहने के लिया तो तो क्या करें नहिता है जंबू का रांत है कि अधी. उन्यां नहिता है, तो उन्यां दिया जंबू ब्रिच्षे इसको कि यहँदे है चीद है, जंबू ब्रिच्षे इक बानर कहरा था एक वानरह वसती स्म रहता हा, स्म अप्यापधितातन तक पा होता है, वह हमेशा रहतार में स्म जोर पर भूतकल बनाया जाता है, जामूर के पर एक वानरह रहता हा, आगे है, नदी में एक मगरमच रहता है, नदी में सब्तने में भखती है, तो नदी के सब्तने अधिकरण कारण में का होता है, नद्याम, नद्याम, आप ऐसे भी नहीं सकेगा, द्याम, नद्याम, नदी में एक मगरमच, यहां एक का स्वार है, एक से मौलिक दिया, नद्या एक मपरह वसतिस्म रहता हा नधी में एक मगरमच रहता हा बंदर और मगरमच में गहरी मित्रता हो गई बानर मपरयोग सत्तमी सस्ची दोनों के भी बचर में होता है ठीक है तो बानर मपरयोग अगर मध्ये जोड़े लिए तो सस्ची मध्ये नहीं जोड़े तो सत्तमी मान ले तो सस्ची का प्रयोग में कर रहे हूं बानर्मकरयों मध्ये गजरी अधी प्रगाधा मैंस्त्री स्क्रिप प्रगाधा मैंस्त्री अभवर बानर और मगर्मच के बीच गजरी दोस्ती होगे एक बार मगर्मच जामुद के कुछ फल अपने घर ले गया एक बार एक अधा मगर्मच कुछ अनिष्छे बासकर बनाम है जैबुभ फल फल नमसे इसलिग होता है तो किनके कानी हुआ ना कानी बहु बचनक कुछ फल बहु बचनक है और अनिष्टे वार्चा था इसके चिक प्रत्या जोड़िया तो कानी चिक मतलब कोछे कानी चिक जंगुफलानी अब है कि जोड़ ने रखा कि यहां भी खाड रेकर हो जाता है कि परें परें अलग है जंगुफलानी पाँचिक जंगुफलानी ग्रिहम त्यास्टवा ग्रिहम चोड़ दीजे अपने घर ले गया अनायत तैक है अपने घर ले गया यहां कितार में लेकने हैं उसमें सब लगलतार का प्रयोग है तो पहले का है इसलिए हम उसके लिए लगलतार का प्रयोग कर रहे हैं मेरी पत्निये तुमें मुदर पर आमंत्र दिखिया मामा पत्नी माम, पत्मी, तुम बेदुझे क्वाम दुधियाने, यूश्माद की दुधियाने क्वाम गोजनाय, गोजनाय निमंत्रतवति या निमंत्रयति, निमंत्रन दी है, गुलाई है, ऐा मंत्रन किया है में आनो, में पत्मी तुम्हारा कले जा, खाना चाहाएं माम, पत्मी, तुम्हारा खाक तौबा, बुश्माद का प्रत्माने क्वाम दुधियाने क्वाम सर्ची में डेथे तौबा फिर्ट फिर्ट नम्या रिदयां भी आपने सकते हैं तवा रिदयां खाड़ी तुम इच्छा दें मेरी पत्मी तुम्हारा हुगय खाना चाहती है आप देखे इसमें मैंने इक शब्द को समझाया है कालक है भुसान अप ध्यान से जब्द बनाएगा तो शायद आपको परिशानी नहीं दोगी आगे देखेगा कोशन नम्बर घ्वा घ्वा में रिद्ध स्कानों की पूर्ती है ये किताब के वाक्तियों को भरना है मगरह कानी चित जम्बू फलानी अब यहाँ देखेगा मकरम प्रतिक शिपती जो लिखा है ये किताब का दोश है मकरह पहले नहीं होना चाहिए वानरह लिखना चाहिए वानरह कानी चित जम्बू फलानी मकरम प्रतिक शिपती याणि पहला नबर का पहला शक्रम मगरह है वानरह होना चाहिए विश्वाची इना वानरह मकरस्य प्रिष्ठे उपविशती तीसरह मकरह नधी मारगेन मारगेन होना चाहिए इन्नो निर्णो वानरह ग्रिहम प्रतिक शिपती ममपत्मी मकरी तो तब खृतिक शिपती नब इच्छाती अब देखे सही के सामें टिक और गलत के सामें क्रॉस गलत का चिंद लगाना है नदी तटी एका आम प्रिच्छा आसी हो आम का प्रेड नहीं थाना जमुन का प्रेड था तो गलत हो गया दूसरा एक अदा कानी चिंद जमुन खलानी मकरा स्वाप्रिहमना याती सही है ममपत्मी मकरी तवाम भोजनाया निमंत्रा याती सही है तवाम ममप्रस्थे उपविशा यहीं सही है ममपत्मी मकरी तो खर्दय पिंडाम इच्छाती यहीं सही है तस्याक अठनेना मव प्रानान हर्तु इप्छासी यह भी सही है यह वानर ने कहा था अब करता अब जिए कि कोषिय है नूर्ट चोव में क्या है आपका तुब कोषिय हमें यौन है पातु परचाहिनेना परचाहिए जैसे आपका परचाह पूछा जाता है तो आप अपना नाम बताती हैं, स्कूल में आप हैं, तो स्कूल में पहले नाम बताती हैं, तब क्लास बताती हैं, सेक्शन बताते हैं, रॉल नमबर बताते हैं, ये स्कूल का पड़्चे हुआ, उसके बाद, तो पहले तो बाहर में कोई पूछेगा आपका, तो नाम बताई क्लास, सेक्शन, रॉल नंबर, पापा का नाम, ममी का नाम, ये एडिमेशन के मामले में हो गिया, ऐसे आपसे कोई पुछेगा, पापा का, ममी का नाम बताएगा, आप कहां रहते हैं, वो गली मुहला का नाम बताएगा, मेन आसवास के प्रमुख जोग चो रहा है, उसका ना आपके चिलां बताके हैंट, वो जिस सने आपकषे disc होता है, उसी प्रखार वाँत में शब्दों का प्रयोग होता है, और शब्द पर ये रनाविर्ड का अधिकार होता है, तो पद हो जाता है, उस पद के बारे में बताना, कि कैसा शब्द है, किया लिद्धक्ति है, किया तो देखिएगा भोजनायक बारे में पूछ का है कि भोजनायक ऐसा है तो ध्यान देना है आपको भोजनायक मूरिशाद इसका क्या है एकोगा मूरिशाद उना पढ़ चैए तेका इसमें बाकी चीज़ नहीं कहा है मूरिशाद पूछेगा पूछेगा विभापती पूछेगा आपने बताईएगा बचाया बताईएगा इसका और उसकी बाद लेट भी बता दीजेगा तो को अब ही अच्छाई भी बताएगे अब भोजनायक मूरिशाद इसका क्या है जेustर व्यवक्ति बीवच्ति है चतौरर्थी करोट की है बचन क्या है एक लिंग क्या हिसा नगुण सब्सक्राइब देखें कि आप जंपू फलानी का मुड़ के हो जाएगा जंपू फाल कोंसी व्रक्री है इसमें आपका नगुण सब्सक्राइब प्रत्मा दुखा एक ही होता है लेकिन यहां जो पार्ट में अपने प्रयुक्त गया है इसमें दूइतिया विख्षे है तो कौनसी विख्षे हो गई दूइतिया कौनसा बचन है बाहु बचन कौनसा लिंग है इसका नपुक्सक लिंग ही है व्रिक्षे अब देखे आप व्रिक्षे है इस व्रिक्षे का कौन से विवक्ति है, साथमी है, कौन सा वचन है, एक वचन है, कौन सा ग्यिंग है या पूर्लिंग है, उसके बाद आपका मार गेना, मार गेना, मार गेना, मूर शक्ति क्या है इसका, मार्ग है, विवक्ति क्या है इसकी, तृतिया है, बचन क्या है इसका, बहु बचन है, औ ईलएगी क्या है? या pulling है. बादस्या मिद्याद़िजीगा मुंशक क्या है? मगर है, बिभक्ती क्या है? शर्ची है, शर्ची कई है, वचन क्या है? एक वचन है, लिग क्या है? फूल लिंग नदर बगए इसका । तस्मिर इसन्जाब पक्टे अब तस्मिर है इंग बढ़ जाए या सर्वनाम है और क्रेंस्ट है क्या या सर्वनाम है मुल्शक क्या हएं तैद्र । क्या है इसका मुल्शकू तद्र। कौण시 ट्रिंग्चि में है क्या सब्तमी में है नपुज़त में तुट्लिया से पूलिंग की तरह ही रुप चलता लेकिन यह बिच के लियो दिया गया है तब कूलिंग हो बहाए ठीक है वचन का है एक वचन रिंग क्या है पूलिंग है शिप्रमेवब शिप्रमेव यह अव्याइपद है तिक है क्या है अव्याइपद है अव्याइपद है वह इसका प्रयोग हो जाता है और यह सुबंत पदूता है उसके बाद है आवयोध उसमें कितार में जलब क्रिंट हो गया है आवकों लिखा हुआ है आवयोध यहीं सर्वनाव पर तिक आवयोध का मूल क्या है अस्मद मूल क्या है अस्मद कौन से लगती है यहां सस्ची सक्षपी दोनों में प्रयोग होता है कि मद्द जो रहा हुआ आवयोध मद्द है हम दोनों के वीच में तो लिभाद हो रहा है ऐसे यह सब्टमी में यहीं होता है वचन के है इसका वी बचन और इसका पुलिंग नपुसर्व सभी पिंगों म नहीं है कि तो यहां मगरमच्छ और बाना डोल अफुलिंग है इसलिए हम इसको फुलिंग बताया है इतना अब देखिया है यूद्यत आवस्तार है आपका इस पार्थ में फलम, मित्रता, भोजनम आदी शब्दों का प्रयोग किया गया है यह शब्द लपन सा किलेंग शब्द है नीचे फलम शब्द का रुप दिया दा रहा है इसे पूरा कीजिए तो ध्यां बीजिगा फलम का प्रत्मा बिदिया एक ली करीके का होता है ठीखा और तुर्थिया से बालक को तरह रुब चलेगा तो मैं बर्वदी बोल दहीं हूं प्रत्मा मदिया खलंखलेखलानी दुर्थिया ने खलंखलेखलानी तुर्थिया खलेइन खलाभ्यां खलाईन चतुर्थी में खलाय, खलाभ्यां, खलेभ्या, पंज्मी में खलाग, खलाभ्यां, खलेभ्या, सस्ची, खलस्या, खलयो, खलाना, सक्तमी, खले, खलयो, खलेशु, बुर्धनीशुद